हे गाइस, गुड इवनिंग। तो गाइस ये विजन की 8 जनवरी की डेली करंट अफेयर्स की मैगजीन है। तो चलिए हम आज की फर्स्ट न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। Bureau of Indian Standards completed the 75 glorious years. तो गाइस हम सबसे पहले देखो न्यूज़ में यही था कि इससे के 75 साल कंप्लीट हो गए। तो स्टैटिक न्यूज़ यही है। जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है एक नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है इंडिया की, जो एस्टेब्लिश हुई थी अंडर द BIS 1986। इसने क्या किया था, इससे पहले इस बॉडी का नाम आप बोल सकते हैं, ये काम जो करती है बॉडी फिलहाल बीआईएस, ये काम पहले कौन करती थी, इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन। तो इसी के फंक्शंस को कंटिन्यू किया था। इसका काम ये है कि हमें क्या करना है, जो भी हमारे गुड्स हैं उनको क्वालिटी सर्टिफाई करनी है, ठीक है, स्टैंडर्डाइज करना है, और जो भी थ्रेट्स हैं या फिर जो भी मैटर्स हैं इससे रिलेटेड स्टैंडर्डाइजेशन से उनको मतलब कि रिस्पॉन्सिबल है, उनको मेजर्स को अडॉप्ट करती है। ये फंक्शन करती है किसके under, ministry of consumer affairs, food and public distribution के अंडर। सिग्निफिकेंस क्या है, सबसे पहले क्या होता है मैं ऑलरेडी बता दूं, स्टैंडर्डाइज करती है गुड्स को, उनकी क्वालिटी को आ, मतलब करती है कि हाँ ये क्वालिटी है, सर्टिफाइड है, जिसकी वजह से इस जो गुड्स होते हैं वो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड होते हैं, जिसकी वजह से वो कंज्यूमर्स के लिए सेफ होते हैं, रिलायबल होते हैं और हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स होते हैं। सर्टिफिकेशन देती हैं। इसके अंदर क्या जो होता है, कोई भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का जो मैन्युफैक्चर है वो क्या करता है, अपने प्रोडक्ट को सेल्फ मार्क दे सकता है BIS स्टैंडर्ड मार्क का, ठीक है। बीआईएस इसके अलावा और भी ऑपरेट करती है various management system certification scheme. Hall marking में क्या है, बीआईएस क्या करती है, gold, silver jewellery, gold bullion, इन सब का हॉलमार्क भी करती है, सो दैट हम किसी भी बंदे को या किसी भी कंज्यूमर को थर्ड पार्टी को एश्योर कर सकें कि आपके पास जो भी प्रोडक्ट है उसकी प्योरिटी है, ठीक है। लेबोरेटरी सर्विसेज, बीआईएस ने इसके अलावा 8 लेबोरेटरीज को एस्टेब्लिश की कर रखा है, सो दैट हम सैम्पल्स को टेस्टिंग कर सकें जो भी डिफरेंट डिफरेंट स्कीम से आता है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने लेबोरेटरी को रिकॉग्निशन स्कीम को भी एस्टेब्लिश किया था, सो दैट हम आउटसाइड जो लेबोरेटरीज हैं उनको रिकॉग्नाइज कर सकें। अब जरा हम इन द बॉक्स न्यूज़ दे सकते हैं। अगले 25 साल के लिए बीआईएस का क्या एजेंडा है। सबसे पहले क्या करेगी, एज अ फैसिलिटेटर काम करेगी, मतलब लोगों को एक सपोर्ट करेगी, ना कि ऑब्स्ट्रक्ट करेगी। इसके अलावा क्या करेगी, global organisation, as a global organisation develop करेगी और जो भी इंटरनेशनल ग्लोबली जितनी भी बॉडीज हैं उनके एक्सपीरियंस से भी कुछ सीखेगी। इसके अलावा गैप एनालिसिस पे काम करेगी, मतलब कि हमारे में क्या कमी है और हमें किस पे काम करना है उस पर काम करेगी और हाई क्वालिटी मॉडल लैब्स उनको सेटअप करेगी। इसके अलावा क्या करेगी, वन नेशन वन स्टैंडर्ड की क्वालिटी पे काम करेगी और क्वालिटी इसकी नॉट एक्सपेंसिव है, it is cost effective. Fine. Next news है, Supreme Court grants last chance to centre to respond to PIL on identifying minorities at the state level. तो गाइस ये जो हमारी न्यूज़ है पॉलिटी एंड गवर्नेंस का कवर होगी। तो कब सबसे पहले हम ये देखते हो पीआईएल, जो कि पीआईएल में क्या था, it is seeking directions for framing of, देखो इसमें यही बोला हुआ है कि हमें क्या करना है, स्टेट लेवल पे माइनॉरिटीज़ को आइडेंटिफाई करना है और उनकी, उनको प्रोटेक्ट करने की गाइडलाइंस को फ्रेम करना है। इवन कि हिंदू भी खुद वो माइनॉरिटीज़ हैं कुछ 10 स्टेट्स में, ठीक है। प्ली को इसलिए लिया गया था ताकि जहाँ पे हिंदू खुद माइनॉरिटीज़ में रहते हैं, जो स्पेशली 6 स्टेट्स और 2 यूनियन टेरिटरीज में रहते हैं, वहाँ पे हम उनको प्रोटेक्शन दे सकें। ये और ये जो डाटा आया वो आया सेंसस 2011 से। अब जरा हम ये देख सकते हैं इंडिया में माइनॉरिटी स्टेटस क्या है। देखो कॉन्स्टिट्यूशन वर्ल्ड माइनॉरिटी को डिफाइन नहीं करती, वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। ये सिर्फ माइनॉरिटीज़ को डिफाइन करती है, माइनॉरिटीज़ के क्या राइट होते हैं, और ये डिटेल में दिए हुए अंडर आर्टिकल 29 एंड आर्टिकल 30।
हाउएवर सेंटर क्या करता है, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ को एक्ट 1992 को यूज़ करता है, जिसके अंदर हमने छः कास्ट को या छः रिलीजन्स को माइनॉरिटी डिफाइन किया हुआ है, Muslims, Christian, Sikhs, Buddhist, Jainis and Zoroastrian. T M A Pai case आया था 2002 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि लिंग्विस्टिक और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को हम डिटरमाइन करेंगे, उसमें हम स्टेट वाइज देखेंगे एंड नोट ये नहीं देखेंगे वो एज अ होल कंट्री की पॉपुलेशन कितनी है, नहीं, हम स्टेट की पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग भी माइनॉरिटीज़ को रेफर करेंगे। फिर national commission for minority education institution act आया 2004 में, जिन्होंने क्या किया था, जो माइनॉरिटीज़ के एजुकेशनल राइट्स हैं उनको सेफगार्ड करने के लिए काम करता है। बेनिफिट्स क्या, अब जरा हम एन सी एम ए के बारे में पढ़ लेते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूट होता है अंडर दिस एक्ट, जो क्या करती है, कोई भी डिस्प्यूट होता है माइनॉरिटी से रिलेटेड उनको अपील करते हैं, मतलब कि यहाँ पे वो उनको जुरिस्डिक्शन देती है। Quasi judicial body again very important, civil court की पावर इसमें होती है। इनके अलावा क्या है, किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में माइनॉरिटीज़ का जो भी रिजर्वेशन है या जो भी उन्हें पावर मिलती है उनको कैंसिल भी कर सकती है on the grounds laid down in the act. Fine. Benefits क्या होते हैं माइनॉरिटी स्टेटस का? माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ कुछ एक्सक्लूसिव स्कीम्स का फ़ायदा उठा सकती हैं जो भी माइनॉरिटी अफेयर्स के द्वारा दी जाती है। इसके अलावा इनके पास फ्रीडम है to run their own educational institution and trust due to the article, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 30, uh, क्लोज 1 में दे रखे हैं and other few sections. Fine. Next news है petroleum and natural gas regulatory board floats bids for city gas distribution network. ठीक है, तो अभी क्या है, ये जो गाइस हमारी न्यूज़ है इंफ्रास्ट्रक्चर में कवर होगी। अभी सीजीटी नेटवर्क इंडिया में कौन कौन से हैं, मतलब city gas distribution network. Recently क्या है, जो petroleum and natural gas regulatory board है वो बिड्स, मतलब कि सपोज करो आपने कोई प्रोजेक्ट लिया, मतलब कि आपको वो चाहिए कि कौन मेरे प्रोजेक्ट को लेगा, तो बिड्स को इन्वाइट किया है under 11 A C G T bidding round for C G T network in 5 geographical area. अभी ये कौन कौन से 5 ज्योग्राफिकल एरिया, वो एक है, एक है जगदीशपुर हल्दिया बकरौती, एक है बरौनी गुवाहाटी पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, तीसरा है north east region gas grid, fourth है कोची कोडान बैंगलोर मैंगलोर पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, फिफ्थ है इन्नोर तिरुवल्लुर बैंगलोर नागापट्टनम मदुराई टूटीकोरिन, ये है पाइपलाइन। ठीक है, एक बार अगर बिड्स फाइनलाइज हो जाते हैं तो 88% जो कंट्री का एरिया है उसको ऑथराइज दिया जाएगा, सो that हम वहाँ पे गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को डेवलप कर सकें, सो that हम क्या कर सकें, अपनी कंट्री की 98% पॉपुलेशन को नेचुरल गैस का असेस दे सकें। सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या है, हमें क्या करना है, नेचुरल गैस को डिस्ट्रीब्यूट करना है, ट्रांसपोर्ट करना है, सो that हम क्या कर रहे हैं, क्लीनिंग कुकिंग, मतलब जो अभी आप एलपीजी यूज़ कर सकते हो उसकी जगह आप cleaner cooking fuel that is a pipe natural gas उसको यूज़ कर सको, हाउस होल्ड पर्पज़ में भी, इंडस्ट्रियल कमर्शियल यूनिट्स में भी, इवन के ट्रांसपोर्टेशन फ्यूल जैसे अ पार्ट ऑफ पेट्रोल और diesel to vehicle through our network of pipeline, मतलब पाइपलाइंस के नेटवर्क के थ्रू। ठीक है, सीजीटी नेटवर्क के बारे में आपको पता होना चाहिए। Under the this act PGNRB ने ग्रांट किया था कि हमें क्या करना है, कुछ इंडस्ट्रीज़ को या कुछ एंटिटीज़ को पावर दी थी कि वो क्या कर सकते हैं, इंडिया में सीजीटी नेटवर्क को डेवलप कर सकते हैं, इंक्लूडिंग पाइप नेचुरल गैस। ठीक है, सीजीटी नेटवर्क में चार डिस्टिंक्ट सेक्टर हैं, चार अलग अलग सेगमेंट हैं। एज अ ऑटोमोबाइल फ्यूल भी इसे यूज़ कर सकते हो, मतलब आप अपनी कार्स में या अपने व्हीकल्स में यूज़ कर सकते हो, डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए, कमर्शियल और इंडस्ट्रियल सेगमेंट्स में भी। बेनिफिट्स क्या है, सेफ एंड एश्योर्ड सप्लाई है, ईजिली आप इसको यूज़ कर सकते हो, कोई वेस्टेज नहीं है। सिलेंडर बुक आपको पहले नहीं कराना पड़ेगा क्योंकि पाइप के थ्रू आएगा वैसे ही है, ठीक है। बेनिफिट क्या है, इसके एमिशन बहुत कम होते हैं, ईजिली इग्नाइट हो जाती है जिसकी वजह से, क्योंकि इसका इग्निशन टेम्परेचर अच्छा होता है, इससे इंजरी नहीं होती और डेथ रेट भी बहुत कम होता है। फाइन, नेक्स्ट न्यूज़ है, Ministry of Statistics and Programme Implementation releases the first advance estimate for 2021-2022, ठीक है। अभी जो फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट है जो पहली बार इंट्रोड्यूस किया था 2016-17 में, इसको पब्लिश किया जाता है typically first week of January में। फाइनेंस मिनिस्ट्री इसमें क्या करती है, जो फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट में uses the F E G D P estimate, जिसमें हम ये बताते हैं कि अगले साल हमें किसको किस किस या किस किस मिनिस्ट्री या किस किस डिपार्टमेंट कितना बजट एलोकेट करना होगा, क्योंकि आपको पता ही है नया साल आएगा तो हर मिनिस्ट्री को नया बजट एलोकेट, ठीक है। तो इसमें करते हैं, ये पहला ऑफिशियल एस्टिमेट था कि किस तरह से हम जीडीपी को एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इसलिए हम इसको एडवांस, मतलब पहले ही हम एडवांस में इसको एस्टिमेट करते हैं, तो इसलिए हम एडवांस एस्टिमेट भी बोलते हैं। हाउएवर हम इसमें they do not include the जो क्यू थ्री, जैसे चार क्वार्टर होते हैं ना एक साल में, तो Q three G D P data को इंक्लूड नहीं करती, जो फरवरी के एंड में पब्लिश होता है as a part of second advance estimate. Fine, key take away क्या है फाइनेंशियल जीडीपी के बारे में आपको पता होना चाहिए। जीडीपी का मतलब यही होता है कि हमारी जो भी हमारी विद इन द टेरिटरी जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होते हैं उसकी टोटल वैल्यू कितनी है। Nominal GDP is actual observe value, जो भी बजट कैलकुलेशन होता है वो नॉमिनल जीडीपी होता है। Real GDP is a derived metric. Real GDP क्या होता है, nominal GDP minus inflation rate, ठीक है। अब क्या जीडीपी ग्रोथ क्या होती है, देखो रियल जीडीपी की जो will grow by 9.2% अगर हम नॉमिनल जीडीपी और ग्रो बाय 17.6%, डिफरेंस जो है दोनों में वो 8.5% है, जो कि बता सकता है कि इन्फ्लेशन होगा, ठीक है। स्पेंडिंग जब हम देखते हैं जो गवर्नमेंट की जो स्पेंडिंग और इन्वेस्टमेंट है वो रिकवर हो रही है, लेकिन अगर एवरेज इंडियन की अगर इनकम और एक्सपेंडिचर की रिकवरी देखें वो अभी भी कम है, ठीक है। लो प्राइवेट कंजप्शन है, प्राइवेट की डिमांड बहुत कम है, जिसकी वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ रहना अच्छी नहीं है। मतलब कि क्योंकि देखो जो भी है पब्लिक तो काम करती है, गवर्नमेंट गवर्नमेंट चाहे जितना अच्छा मर्जी काम कर ले, लेकिन वो डेप्ट में चली जाएगी, ठीक है। तो प्राइवेट अगर इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा प्राइवेट सेक्टर, तो वो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ सस्टेन नहीं रह पाएगी। नेक्स्ट न्यूज़ है uniform civil code under article 44 होता है। इस public policy matter no direction can be issue to parliament centre to Delhi high court. तो गाइस ये हमारी न्यूज़ है, अगेन पॉलिटी एंड गवर्नेंस में कवर होगी। अब मैं आपको बताता हूँ गाइस यूनिफॉर्म सिविल कोड होता क्या है। जैसे आपको पता है क्रिमिनल कोड्स होते हैं, सिविल कोड्स होते हैं, ठीक है। तो क्रिमिनल अगर कोई केसेस चलते हैं वो चाहे कोई भी रिलीजन हो वो सबके लिए सेम होते हैं लॉज। लेकिन जो सिविल प्रोसीजर्स होते हैं, जैसे अलग अलग रिलीजन का मैरिज करने का प्रोसीजर अलग होता है, डाइवर्स का अलग होता है, सब कुछ अलग होता है, तो वो हिंदू लॉज उसमें अलग चलते हैं, मुस्लिम लॉज अलग चलते हैं। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड होता है कि सभी रिलीजन्स में एक जैसा कोड की बात करते हैं, ठीक है। सेंटर ने अभी क्या किया है, दिल्ली हाई कोर्ट को इन्फॉर्म किया है कि जो यूनिफॉर्म सिविल कोड को इम्प्लीमेंट करने का मैटर है वो अभी भी पेंडिंग है लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के साथ। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब क्या होता है कि एक सिंगल लॉ है, सभी पर्सनल मैटर्स पे एप्लीकेबल हो, चाहे मैरिज का, डाइवर्स, कस्टडी, अडॉप्शन या इनहेरिटेंस का, ठीक है। इनहेरिटेंस मतलब कि अगर आप बाप की प्रॉपर्टी को इनहेरिट कर रहे हो, एडॉप्शन बच्चे अडॉप्ट कर रहे हो, कुछ भी, ठीक है।
इसमें हम क्या करें कि जो अभी हमारे पर्सनल लॉ अलग अलग रिलीजन्स के अलग अलग हैं उनको रिप्लेस करने की बात है, जिसके, जिसकी वजह से क्योंकि अलग अलग पर्सनल लॉज हैं तो इंटर पर्सनल रिलेशनशिप के द्वारा गवर्न किए जाते हैं, ठीक है। आर्ग्यूमेंट्स क्या है, मतलब अगर हम यूनिफॉर्म सिविल कोड अडॉप्ट करते हैं तो इसका फेवर में क्या है। सबसे पहले क्या होता है, आर्टिकल 44 है वो खुद बोलता है, डीपीएसपी है कि स्टेट को यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में समझना चाहिए। इसके अलावा हमें क्या करना है, जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स को और ईजी बना सकते हैं। नेशनल इंटीग्रेशन के बाद क्योंकि जो डिफरेंट लॉज होते हैं डिफरेंट रिलीजियस ग्रुप्स की वजह से, उसकी वजह से कम्युनलिज्म आता है, और अगर सेम हो गया तो हमारी कम्युनलिज्म की भावना कम होगी। जेंडर जस्टिस होगा बिकॉज जो मोस्टली जो रिलीजियस कस्टमरी पर्सनल लॉज है वो अभी भी पैट्रियार्कल हैं और मेल के फेवर में है, ठीक है। अगेंस्ट क्या है, इससे में क्या होता है, जो पार्लियामेंट है वो किसी के पर्सनल लॉज के ऊपर जुरिस्डिक्शन नहीं देगी, तो पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर चलेगी। इसके अलावा ये आर्टिकल 25 को कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे क्योंकि आर्टिकल 25 में आपको फ्रीडम दिया हुआ है टू रिलीजन, और आर्टिकल 26 क्लॉज बी में आपको खुद मिला हुआ है। इसके अलावा ये कंट्री के डाइवर्सिटी के भी अगेंस्ट है, ठीक है, unity in diversity. Next news है हमारा Asian water bird census being conducted in India. तो ये जो हमारी न्यूज़ एनवायरनमेंट में कवर होगी। अब एशियन वाटर बर्ड सेंसस किया गया है हमारे एनसीआर के सेवन वेटलैंड्स में, हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, धनोरी एंड सूरजपुर वेटलैंड में, ग्रेटर नोएडा में, Delhi zoo and Sanjay lake, Okhla bird sanctuary, Najafgarh झील और यमुना नगर में। ये कंडक्ट किया गया था जनवरी में, हर साल किया जाता है और कोऑर्डिनेट किया जाता है by Wetland International South Asia and Bombay Natural Historic Society. ये इंटीग्रल पार्ट है जिसमें हम इंटीग्रल पार्ट है जिसमें हम ग्लोबल जितने भी वाटर में रहने वाले बर्ड्स हैं उनको मॉनिटर करते हैं, और इंटरनेशनल वाटर बर्ड सेंसस जिसको कोऑर्डिनेट किया जाता है बाय द वेटलैंड इंटरनेशनल। इसके अलावा जो इंटरनेशनल वाटर बर्ड सेंसस है ये मॉनिटरिंग प्रोग्राम है जो क्या करता है, जितने भी डिफरेंट डिफरेंट वेटलैंड्स हैं इस पर कितने नंबर हैं वाटर बर्ड्स के उनको ही इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता है, ठीक है। ये और रीजनल प्रोग्राम्स के साथ रन करता है जो भी चलाए जाते हैं इंटरनेशनल वाटर बर्ड सेंसस के द्वारा अफ्रीका, यूरोप, वेस्ट एशिया या फिर अलग अलग जगह पे, ठीक है। इसके अलावा ये एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री का भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, किसका, national action plan for conservation of migratory birds and their habitats along with the Central Asian flyaways, ठीक है। इस सेंसस का ऑब्जेक्टिव है कि हमें क्या करना है, वाटर बर्ड की पॉपुलेशन कितनी है वेटलैंड पे उनको एनुअल बेसिस पे देखना, ठीक है, और कौन से स्पीसीज का नॉन ब्रीडिंग, क्योंकि जनवरी में मोस्टली जो स्पीसीज होते हैं वो ब्रीड नहीं करती, ठीक है। इसके अलावा हम क्या करते हैं, एनुअल बेसिस पर मॉनिटर करते हैं कि वेटलैंड का क्या स्टेटस है, कंडीशन है। इसके अलावा हम क्या करते हैं, ग्रेटर इंटरेस्ट लेते हैं वाटर बर्ड्स में और वेटलैंड्स में अमंग नेशंस, फाइन। अब हम बढ़ते हैं अपनी छोटी छोटी न्यूज़ पे। सबसे पहले Supreme Court uphold the validity of the OBC quota. Supreme Court ने बोला है कि जो 27% रिजर्वेशन मिलती है ओबीसी को नीट, यूजी या पीजी में, वो एक वैलिडिटी है और हम इसको रिज्यूम रखेंगे, मतलब ऐसे ही चलता रहेगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की क्या जजमेंट है, इन्होंने बोला है ऑल इंडिया कोटा में जो हम 10% इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को रिजर्वेशन देते हैं वो भी बिल्कुल जायज़ है, ठीक है, और वो रहेगा। इसके अलावा उन्होंने क्या बोला है, E W S, E W S criteria पे, यस, क्योंकि पहले क्या हुआ था, ई डब्ल्यू एस क्राइटेरिया पे क्वेश्चन हुआ था, तो जिसकी वजह से क्या है इनकम, मतलब ये भी बोला था कि इनकम क्या जो हम रख रहे हैं क्या वो ई डब्ल्यू एस कोटा के अंडर आनी चाहिए, नहीं आती है, ठीक है। फिर हमने क्या किया था, ग्रोस एनुअल इनकम लिमिट कर दी थी कि जिस बच्चे की इनकम 8 लाख से कम है वही ई डब्ल्यू एस कोटा में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ है मैरिटल रेप, शादी के बाद जो भी रेप होता है। Delhi high court is hearing pleas, मतलब कि क्या आपको क्रिमिनलाइज करना चाहिए मैरिटल रेप या नहीं। देखो अभी क्या होता है, मैरिट रेप मतलब कोई भी अननोन कर रहा है then it is called rape, ठीक है। लेकिन मैरिटल रेप है कि अगर आप without consent of your wife if you are trying anything then it is considered under the marital rape, ठीक है। तो दिल्ली हाई कोर्ट प्लीज सुन रही है और ये देख रही है कि क्या मैरिटल रेप को क्रिमिनलाइज करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो लीगल प्रोविजंस क्या है फिलहाल अभी तक इंडिया में मैरिटल रेप को कहीं भी किसी लॉ में डिफाइन नहीं किया हुआ है। आईपीसी का सेक्शन 375 डील करता है रेप से, जिसके अंदर क्या होता है अगर कोई भी आदमी अपनी वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है जिसकी एज्ड बढ़ा के 18 साल कर दी थी 2018 में और अब वो रेप कंसीडर नहीं किया जाता। मतलब अगर 15 साल 18 साल से कम तक की आप करोगे then it will cover under the rape, अगर 18 साल के बाद करोगे then it is not covered under rape, ठीक है। ये सेक्शन 375 आईपीसी का बोलता है। इसके अलावा आईपीसी का सेक्शन 498 ए भी बोलता है कि अगर कोई हस्बैंड या कोई भी रिलेटिव उस हस्बैंड का कोई क्रुएल्टी करता है विद वुमेन तो वो उसके साथ डील करता है, ठीक है। नेक्स्ट है कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। अभी क्या है जो कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के जो थाउजेंड ऑफ ट्रूप्स हैं वो कजाकिस्तान में आए हैं, सो दैट कजाकिस्तान में जो ओल्डर डिस्टर्बेंस है उसको रिस्टोर किया जाए, ठीक है। सी एस टी एक रशियन का द्वारा चला हुआ मिलिट्री अलायंस है जिसका काम यही है कलेक्टिव डिफेंस के बारे में काम करता है और आता है। ये ओरिजिनेट हुआ था फ्रॉम कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी जो साइन हुई थी 1992 में by nineteen by Russia and few Central Asian वो ये काम करता है कलेक्टिव डिफेंस में, मतलब अगर एक जगह डिस्टर्बेंस है तो इकट्ठे मिलकर हम काम करेंगे। करंट मेंबर कौन कौन से हैं? Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyz Republic, Russian and Tajikistan. तो इनके मेंबर्स आपको पता होना चाहिए कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। नेक्स्ट है इंडिया न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन। इंडिया ने क्या किया है, न्यूक्लियर वेपन स्टेट का जो जॉइंट स्टेटमेंट उसको वेलकम किया है और ये किस किस के द्वारा बनाई गई है, Britain, China, France, Russia, USA, जिसका ये कि so that we can prevent nuclear war while maintaining its own nuclear doctrine. पांच की न्यूक्लियर आर्म्ड नेशन है, इन्होंने पहले बोला था कि न्यूक्लियर वन ना ही आप किसी से जीत सकते और ना ही आप लड़ सकते, ठीक है। इंडिया का स्टैंड क्या न्यूक्लियर वेपन्स में, इंडिया क्या करता है मिनिमम डिटरेंस की बात करता है। इसका ये कि हमें क्या करना है, अगर न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट करते हैं तो यूनिवर्सल करना है, ठीक है, ये नहीं कि कोई एक स्टेट रख रही है। नो फर्स्ट यूज बोले, इंडिया अपने आप पहले कभी न्यूक्लियर पावर यूज़ नहीं करेगी, अगर कोई पहले करते हैं तो हम रिवेंज में कर सकते हैं, लेकिन पहले हम कभी नहीं करेंगे। इसके अलावा क्या हुआ है, हम जो न्यूक्लियर जो ऐसी कंट्रीज हैं जिनके पास न्यूक्लियर पावर नहीं है, न्यूक्लियर वेपन नहीं है, तो हम उनके अगेंस्ट कभी भी न्यूक्लियर वेपन्स यूज़ नहीं करेंगे। तो non use of nuclear weapons against the non nuclear weapons state, fine. Next है आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम, काफ़ी बार पढ़ा है। जो national payment corporation of India उन्होंने क्या किया है, कैश विड्रॉल, अगर आपको कैश विड्रॉ करना है थ्रू ए ई पी एस, तो उसके लिए कैश की लिमिट इंट कर दी कि कितना विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। प्रेजेंटली जो A T M, micro A T M के थ्रू अगर कैश विड्रॉ करती हो पर ट्रांजेक्शन उस पर लिमिट है दस हज़ार तक की। ए ई पी एस एक तरह का बैंक द्वारा चलाया गया मॉडल है जिसमें हम क्या करते हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात करते हैं ताकि हम रूरल इंडिया तक भी फाइनेंशियल जो लोग ट्रांजेक्शन कर सकें through the business corporate of any bank using the Aadhaar authentication. ये एक तरह के कहते हैं, ये कुछ रिटेल एजेंट्स होते हैं, ठीक है, जो बैंक्स के द्वारा इंगेज किए जाते हैं सो that हम ऐसी लोकेशन पे बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें जहाँ पे बैंक या एटीएम की सर्विसेज नहीं है। फाइन, नेक्स्ट है ए ई पी एस प्रोवाइड किया जाता है एन पी सी आई के द्वारा। Only inputs required for a customer to do a transaction are bank name, Aadhaar number, fingerprint, ठीक है। अगर आपको पैसे चाहिए, कुछ विड्रॉ करना है तो आपको बस तीन चीज़ों की जरूरत है, आपको बैंक नेम बताना है, आधार नंबर बताना है और अपने फिंगरप्रिंट्स, ठीक है। नेक्स्ट है करंट अकाउंट डेफिसिट। अब देखो, देखो गाइस, दो तरह, खैर ये बाद में आपको बताएंगे क्या होता है, ये थोड़ा जब आप इकोनॉमी पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। आरबीआई डाटा के अकॉर्डिंग क्या है, देखो करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है, अगर मतलब डेफिसिट मतलब घाटा हो रहा है, अगर आप ट्रेड कर रहे हो, आपको गुड्स सर्विसेज कैपिटल जो आपने इंपोर्ट ज़्यादा किया एक्सपोर्ट कम किया तो आपको डेफिसिट हो गया, ठीक है। अगर जो गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू आप इंपोर्ट कर रहे हो वो ज़्यादा है एज कम्पेयर टू एक्सपोर्ट, तो कंट्री डेफिसिट में जाती है और उन दोनों का डिफरेंस ही करंट अकाउंट डेफिसिट कहता है। करंट अकाउंट में क्या होता है, नेट इनकम, साथ में इसमें इंटरेस्ट, डिविडेंड्स और ट्रांसफर, ये सब इसमें इंक्लूड होते हैं। आरबीआई डाटा के अकॉर्डिंग इंडिया का जो करंट अकाउंट बैलेंस है उसमें nine point six billion dollar का डेफिसिट है in the second quarter of the fiscal and it's widening further, और, और भी बढ़ रहा है धीरे धीरे, जो कि एक अच्छा इंडिकेटर नहीं है। नेक्स्ट है sea dragon twenty twenty two multilateral anti submarine warfare exercise है पैसिफिक ओशन में। इसमें कौन कौन पार्टिसिपेट करता है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए। तो गाइस ये क्वाड कंट्रीज हैं, कनाडा और साउथ कोरिया भी। इसके अंदर इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए ये क्वाड का पार्ट भी है और ये मालाबार एक्सरसाइज में भी ये पार्टिसिपेट करती हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है नेशनल वाटर अवार्ड 2020 थर्ड, ये नेशनल वाटर अवार्ड 2020 हुआ है जिसमें यूपी को अवार्ड किया गया फर्स्ट प्राइज और सेकंड राजस्थान, थर्ड और तमिलनाडु। इस अवार्ड को इसलिए दिया जाता है सो that हम क्या करते हैं, जो स्टेट्स उस पर्टिकुलर स्टेट के द्वारा जो एफर्टली बनाया जाता है या बहुत अच्छा काम किया जाता है उसको हम रिकॉग्नाइज करते हैं, या कोई भी district, individual organisation, so that government का जो विजन है जल समृद्ध भारत उसको हम अचीव कर सकें। इसको, इस अवार्ड को इसलिए दिया जाता है सो that हम वहाँ के स्टेक होल्डर्स को इंकरेज कर सकें कि और अच्छी अप्रोच अपनाओ toward the water resources management in the country as well as लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करो। इसको दिया किसके लिए जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा, और कब से दिया जा रहा है, 2018 से। नेक्स्ट है Prasad scheme, pilgrimage regeneration and spiritual heritage augmentation drive. Recently के जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है उन्होंने वेरियस प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट किया। गोवर्धन मथुरा यूपी, मत, मतलब गोवर्धन जो मथुरा के में है और यूपी में है under Prasad scheme. Prasad scheme central sector scheme है जो फोकस करती है किस तरह से जो इंडिया में जो पिलग्रिमेज साइट है, जो तीर्थ स्थान है, उनको डेवलप किया जाए और वहाँ पे जो रिलीजियस टूरिज्म है, जो भी तीर्थ श्रद्धालु हैं, जो भी टूरिज्म आ रहे हैं, तो उनका एक्सपीरियंस अच्छा करें। इसके अंदर है कि हमें क्या करना है, जो भी पिलग्रिमेज डेस्टिनेशन है उनको इंटीग्रेट करना है प्रायोरिटाइज मैनर में, प्लान मैनर में, सस्टेन मैनर में, और हम अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सके, वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सके जो स्पेशली जहाँ पे टूरिस्ट ज़्यादा जाते हैं और उनको फैसिलिटीज ज़्यादा दे सकें, ठीक है।
गंगा सागर मेला, कलकत्ता हाई कोर्ट ने वेस्ट बंगाल को अलाउ कर दिया कि वो गंगा सागर मेला होल्ड कर सकते हैं। अमंग द मतलब कोविड केस बढ़ रहे हैं तब भी कलकत्ता हाई कोर्ट ने अलाउ कर दिया है। ये जो मेला होगा वो कहाँ पे होएगा? सुंदरबन के गंगा सागर आइलैंड में होगा on the occasion of Makar Sankranti चौदह जनवरी को। ये सेकेंड लार्जेस्ट होता है जहाँ पे मतलब मतलब कुंभ के बाद जहाँ पे सबसे ज़्यादा भीड़ जमा होती है वो यहाँ पे होती है। थाउजेंड ऑफ पिलग्रिम्स यहाँ पे आते हैं, हॉलीडे मतलब बात लेते हैं, नहाते हैं, जहाँ पे गंगा और जहाँ पे गंगा और बे ऑफ बंगाल मतलब कॉन्फ्रेंस होता है और यहाँ पे प्रेयर्स भी देते हैं। कहाँ पे? कपिल मुनि टेम्पल में। फाइन। तो ऐसा जो डेली करंट अफेयर्स 8 जनवरी कंप्लीट होते हैं। न्यूज़ अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कोई डाउट कमेंट करना। तब तक ले बाय बाय, टाटा।